नमस्कार विद्यार्थियों, Rishikul Online School में आप सभी का स्वागत है। बच्चों, आज हम अपनी हिंदी कक्षा में अपठित काव्यांश को हल करते समय कुछ बातों को ध्यान रखना होता है, उन्हीं बातों पर आज की इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे। तो बच्चों, सबसे पहले बात करते हैं कि कुछ बातें हैं जो अपठित काव्यांश को ध्यान हल करते समय हमें ध्यान में रखनी होती हैं। जैसे काव्यांश को दो तीन बार ध्यानपूर्वक पढ़ना और उसके अर्थ एवं मूल भाव को समझना चाहिए। कठिन शब्दों या अंशों को रेखांकित कर लेना चाहिए और जहाँ तक संभव हो सके उनके जो अर्थ हैं वो उसी समय लिखने की कोशिश करनी चाहिए। प्रश्न पढ़ना और संभावित उत्तर पर चिन्हित कर लेना चाहिए। अर्थात जहाँ पर भी काव्यांश में यह लगता है कि इस प्रश्न का उत्तर इन पंक्तियों में मिल सकता है तो वहाँ पर पेंसिल के साथ आप मार्क भी कर सकते हो। प्रश्नों के उत्तर देते समय प्रतीकार्थों पर विशेष ध्यान देना चाहिए। प्रश्नों के उत्तर काव्यांश से ही देना, काव्यांश से बाहर जाकर उत्तर देने का प्रयास न करें। अर्थात जो काव्य की पंक्तियाँ हैं उन्हीं पंक्तियों के आधार पर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर देने चाहिए, उससे बाहर का उसमें कुछ भी वर्णन ना करें। उत्तर अपनी भाषा में लिखना। काव्यांश की पंक्तियों में पंक्तियों को उत्तर के रूप में कभी भी नहीं लिखना चाहिए, बल्कि उन पंक्तियों को पढ़ने के बाद अपनी समझ से उसका उत्तर देना चाहिए। यदि प्रश्न में किसी भाव विशेष का उल्लेख करने वाली पंक्तियाँ पूछी गई हैं तो इसका उत्तर काव्यांश के समुचित भाव व्यक्त करने वाली पंक्तियों पंक्तियाँ ही लिखना चाहिए। अर्थात अगर कोई प्रश्न का उत्तर किसी विशेष भाव से पूछा गया है तो वहाँ पर उन पंक्तियों में से ही आप उसका उत्तर दे सकते हो। शीर्षक काव्यांश की किसी पंक्ति विशेष पर आधारित न होकर पूरे काव्यांश के भाव पर ही आधारित होना चाहिए। अगर प्रश्न काव्यांश का प्रश्न शीर्षक के रूप में पूछा गया है तो पूरे काव्यांश को पढ़ने के बाद उसका जो भाव निकलता है, उसका जो शीर्षक बनता है, वही उसमें लिखना चाहिए, न कि किसी एक पंक्ति के आधार पर उसका शीर्षक जो है वो घोषित कर देना चाहिए। तो इस प्रकार से सबसे पहली बात आती है कि काव्यांश को दो या तीन बार ध्यान से पढ़ें, पूछे गए प्रश्नों को भी एक बार अवश्य पढ़ें। उसके बाद जहाँ जहाँ पर भी आपको लगता है कि प्रश्न का उत्तर यहाँ पर हो सकता है तो उसको मार्क कर लें और उसके बाद उन लाइनों को समझने के बाद अपनी भाषा में आपको प्रत्येक प्रश्न का उत्तर देना चाहिए। धन्यवाद।